Prime Minister Narendra Modi ने newparliament को याद रखने के लिए एक पचहत्तर रुपए की कॉइन को रिलीज किया है। इसको बनाने के लिए दो मेन रीजन है और वो है Parliament के उद्घाटन को और खास बनाना और दूसरा है भारत के आज़ादी को 75 साल पूरा हो जाना। इस तरह की कॉइन को हम बोलते हैं Commemorative Coins और इस तरह के Commemorative Coins को रिलीज करना इंडिया के एक ट्रेडिशन बन गई है। क्या आप जानते हैं Commemorative Coin होता क्या है? तो चलिए जानते हैं। Commemorative Coin एक तरह की कॉइन होता है जिसमें किसी भी तरह की इवेंट जैसे newparliament की inauguration हो गया, इशू, गवर्नमेंट स्कीम्स जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, या फिर कुछ अच्छे इंसान जो कि देश के लिए बहुत कुछ कर चुके हैं, उन सबको याद रखने के लिए हम ये Commemorative Coin बनाते हैं और इसमें वो सब कुछ रिप्रेजेंट किया जाता है। और भारत में 1960 के बाद से ही इस तरह की कॉइन को बना जा रहा है। तो आइए इसके कुछ फीचर के बारे में जानते हैं। इस कॉइन के शेप सर्कुलर होने के साथ-साथ इसका डायमीटर 44 मिलीमीटर या फिर हम इसको बोल सकते हैं 4.4 सेंटीमीटर है। और ये बेसिकली चार तरह के मेटल को मिक्स करने के बाद यानी अलॉय से बना हुआ है और जिसमें 50% सिल्वर, 5% zinc, 40% copper and 5% nickel का यूज किया गया है। इस कॉइन का एक साइड के मिडिल में Ashoka Pillar प्रेजेंट है और इस Ashoka Pillar के लेफ्ट साइड में भारत जो कि देवनागरी स्क्रिप्ट से आया हुआ है एंड इसके राइट साइड में इंडिया को लिखा गया है एंड इसके ठीक नीचे सत्यमेव जयते को भी लिखा गया है एंड इसके दूसरी साइड में newparliament को रिप्रेजेंट किया गया है और ठीक इसके ऊपर संसद संकुल एंड नीचे 2023 के साथ साथ Parliament कॉम्प्लेक्स भी लिखा गया है। क्या आप इसको खर्च कर सकते हैं? जी नहीं, क्योंकि ये एक तरह की कलेक्टिव कॉइन है। इसको आप एक्वायर करने के लिए S P M C I L यानी securities of printing and minting corporation of India limited site से इसको खरीद सकते हैं। इस साइट में जो भी कॉइन मिलता है वो बहुत ही प्रेशियस होता है क्योंकि ये गोल्ड या फिर सिल्वर से बना होता है। 2018 में प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी को याद रखने के लिए एक सौ रुपये की कॉइन को बनाया गया था और जो कि 50% सिल्वर से बना हुआ है और इसके प्राइस 5717 S P M C I L site पे शो कर रहा है। कॉइनेज एक्ट 2011 के अनुसार सेंट्रल गवर्नमेंट के पास इसको बनाने के लिए पावर है और उसी तरह इसको डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए आरबीआई को पावर दी गई है। इस तरह की कॉइन को पहली बार 1964 में पंडित जवाहरलाल नेहरू की डेथ को याद रखने के लिए एक रुपये की कॉइन को बनाया गया था।